Halothane halothane एक जनरल एनेस्थेटिक है, वोलेटाइल है और इसको हम इनहेलेशन के थ्रू देंगे, often in combination with oxygen. इसकी वजह से होगा क्या, सीएनएस डिप्रेशन होगा, उसके साथ साथ अनकॉन्शियसनेस होगी और साथ साथ वीक एनाल्जेसिया होगा। Halothane के अगर मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करें तो ये गाबा ए रिसेप्टर्स के थ्रू एक्ट करेगा। ये करेगा क्या, it potentiates GABA's action on GABA A receptor, जिसकी वजह से होगा क्या कि पोटाशियम चैनल्स जो हैं वो ओपन हो जाएंगे। इन पोटाशियम चैनल्स को हम कहेंगे these are T R E K TREK type, और जैसे ही ये चैनल्स ओपन होंगे तो पोटाशियम की जो कंडक्टेंस है वो इंक्रीज हो जाएगी। जैसे ही पोटाशियम की कंडक्टेंस इंक्रीज होगी उसकी वजह से न्यूरोनल एक्टिविटी जो कि सेरिब्रल कॉर्टेक्स, थैलेमस और हिपोकैम्पस के अंदर है, वो न्यूरोनल एक्टिविटी डिक्रीज हो जाएगी। और इस तरह जो Halothane है वो एक जनरल एनेस्थेटिक के तौर पर काम करता है। फार्माकोकाइनेटिक्स की बात करें तो Halothane को हम इनहेल करते हैं often in combination with oxygen. Halothane का जो ऑनसेट है वो मीडियम है। डेसफ्लूरेन, सीवोफ्लूरेन का जो ऑनसेट है वो फास्ट है। Halothane की जो एलिमिनेशन है वो लंग्स से है, so it is eliminated unchanged by the lungs. Halothane का क्लिनिकल यूज है, it is used in maintenance of general anesthesia and it is very very less frequently used for the induction of general anesthesia. Toxicity या साइड इफेक्ट्स में cardiac depression, respiratory depression, cardiac arrhythmias, post op nausea and vomiting, उसके साथ साथ malignant hyperthermia and liver damage because of the metabolites, और जो सीवोफ्लोरेन है उसकी वजह से किडनी डैमेज हो सकता है। सो, अगर general anesthetics को हम दो ग्रुप्स में डिवाइड करें तो पहला ग्रुप वो होगा जिसे हम इनहेल करेंगे और सेकंड ग्रुप वो होगा जिसे हम आईवी देंगे। सो, अगर इनहेल general anaesthetics की बात करें तो उसमें nitric oxide, halothane, desflurane, enflurane, isoflurane, sevoflurane और मिथॉक्सीफ्लूरेन आ सकते हैं। इसके अलावा अगर सेकंड ग्रुप की बात करें जिसे हम आईवी देंगे तो उसमें जो पहली चीज़ है they are barbiturates. So barbiturates में आ सकता है थायोपेंटल, थायमाइलाइल और मिथॉक्सी हेक्सिटल। जो सेकंड ग्रुप है उसमें आ सकते हैं बेंजोडाइजेपिन। सो बेंजोडाइजेपिन में से जो माइडाजोलाम है it can be used as a general anaesthetic. और जो थर्ड ग्रुप है उसमें डिसोसिएटिव्स हैं। डिसोसिएटिव्स में कीटामीन है, इसको भी हम as a general anaesthetic use कर सकते हैं। Then एक और ग्रुप है जिसे हम कहते हैं इमिडाजोल। सो इमिडाजोल्स में से एटोमिडेट को हम as a general anaesthetic use कर सकते हैं। उसके अलावा कुछ ओपियोइड्स हैं जिनको हम as a general anaesthetic use कर सकते हैं, उसमें फेंटानाइल, अल्फेंटानाइल, रेमीफेंटानिल और मॉर्फिन आ सकते हैं। उसके अलावा कुछ फिनोल ग्रुप्स हैं जिनको हम as a GA use कर सकते हैं, उसमें प्रोपोफोल और फॉस्प्रोपोफोल आ सकते हैं। Then finally we have alpha two agonist जो कि क्लोनिडीन से मिलता जुलता है, विच इज़ डेक्समेडिटोमिडीन। इसको हम आईसीयू में as a general anaesthetic use करते हैं।